मा जी माफी चाहते हैं ऐसा कह रहे हैं लेकिन आज अगर आपके मरहूम बेटे जिन्दा होते तो वो क्या चाहते यही ना कि आपकी बहू अपनी बची वे जिन्दगी खुशी से जी प्यार के साथ जी छोड़ दीजिए ये पुराने रीती रिवाज ये सब कुछ खतम कीजि और शालिनी जी को अपनी जिन्दगी अपनी मर्जी से जीने दीजे ये उनका फैसला है तुम दोनों हमेशाँ खुश रहों नहीं मा जी समाज के कहेगा नहीं मेड़ा अब मुझे भी कुछ फर्क नहीं पड़ता पहाण में जाए दुनिया और दुनिया के लीती निवाज अरे ऐसे लीती निवाजों का क्या करना कि जिसमें इंसान अपनी जिंदगी ना जी सकता हो मुझे भी अब किसी का कोई डर नहीं है कोई परवा नहीं है बस तुम दोनों कुछ रहा सुखी रहा परवा जिए जिए विए अनली ये केस सॉल्फ हो गए कुछ बात करना था हाँ हाँ बोली क्या हो आप कहां भी फिर क्या होगा करशमा सिंग और एक मिनिट अनुबहफ कहां है माना हमेशा से हमें कहती थी मैडम सर लेकिन हमने कभी उनका बात माना ही नहीं कि कि जो होता है न वो हमेशा अच्छे के लिए होता है बहुत अच्छा हुआ कि यह सच अनुवव भया का आपके सामने आ गया ऐसा धोके बाज इंसान आपके लायक ही नहीं था मैडम सर मैं तो शरम आती है ऐसे धोके बाज इंसान को अपना भाई कहते हुए वो समझ में आ रहा है भमको कि वो घर घ्रस्ती का जिम्मेदारी उठाने को तयार ही नहीं थे मैडम सर वो आप समझ यह आत को तो शुकर गुजारे भोले नात के कि सही समय पर सच पता चल गया था कि आप हमें मालूम है आपको मुश्किल होगा लेकिन मैडम सर अच्छा यही होगा कि आप ऐसे धोके बाज इंसान को आप भूलके ना आप अपना आगी की जिंदिकी के बारे में सूचिए आगे का जिंदिकी अच्छा होगा मैडम सर अगे करिश्मा नहीं यह नहीं वो सब्सक्राइब अमी नहीं वो ऐसा नहीं कर सकता अमी समहली अपने अपको वो प्यार करता है तुमसे अमी उसके आखों में मैंने तेरे लिए प्यार दिखा है अमी अमी आप देखिए अपनी अपनी शान तो जाए यह कुछ नहीं हो आए सब ठीक है कुछ तो होगा कुछ करपड़ोगी वर्ण भू सिखाय में नहीं यह सब्सक्राइब कुछ कुछ काम होगा अमी अभी आप शान तो जाए है अमे इस बारे में कल इत्मिनान से बात करें ठीक है अब इस तरफ आईए तक दो मिट के लिए आईए माडम सर ठीक है करिश्मा सिंग अगर आप यही चाहती हैं कि हमें हसीना जी को सच्चाई बता देनी चाहिए तो हम बता देंगे लेकिन क्या आप ये भी चाहेंगी कि सच्चाई जानने के बाद हसीना जी हमारा इंतजार करने के लिए अपनी जीवन के बहतरीन साल गवा दे क्योंकि जिस मिशिन पर हम जा रहे हैं ना करिश्मा सिंग उसमें हसीना जी की जान को भी खत्रा हो सकता है दुष्मन हमें जुकाने के लिए उन्हें निशाना बना सकते हैं क्या हक है हमें उनका जीवन दाओ पर लगाने का क्या हक है हमें उन्हें ऐसा जीवन देने का जिसमें खुशियों की कोई गैरेंटी नहीं है नहीं करिश्मा सिंग नहीं हम ऐसा नहीं कर सकते हैं शायद कुछ कहानिया है, करिश्मा सिंग, जिनका अंत अधूरापनी होता है. हसीना जी को हमें भुलाना होगा. जब तक वो इस रिष्टे से जुड़ी रहेंगी, वो हमें कभी नहीं भुला पाएंगी. कभी अपनी खुद की जिन्दगी नहीं जी पाएंगी. कभी किसी पर भरोसा नहीं कर पाएंगी, कभी किसी से प्यार नहीं कर पाएंगी. और ये तभी मुम्किन है करिश्मा सिंग, जब वो हमसे नफरत करेंगी. बहुत सारी नफरत, अगर हम उनकी नजरों के आगे गिर जाएंगे, तो उन्हें हमें भुलाना बहुत आसान हो जाएगा. और ये काम सिर्फ आप कर सकती है. हमारे लिए हसीना जी के लिए हसीना जी के आने वाले जीवन के लिए आपको हसीना जी के मन में हमारे लिए घरणा पैदा करनी है यह एक ही रास्ता है करिश्मा सिंग उनके जिंदगी से दूर जाने का अब आपको यह करना है सुनिये सब लोग आप सब लोग यहां आए अपना कीम्ती वक्त हमें दिया बहुत बहुत धनिवाद मगर कुछ घरेलू कारणों की वज़ह से आज की सगाई नहीं हो पा रही इसलिए हम आपसे ख्रमा चाहते हैं रुकिए अम्मी आप हमेशा कहां करती थी ना की इस तरह की मुबारक मौके से लोट जाना अच्छा नहीं होता आज आप सब यहां खुशियां बाटने आए दुला दुलन को आशिरवात देने आए सगाई की रस्म में शरीख होने आए जश्न मनाने आए तो फिर यही होगा आज यहां सगाई होगी आज यहां समीर जी और शालनी जी की सगाई होगी जोज ऐसा चल रहा है वैसा ही चलने दीजियो अरे आप सब इतने मायूस क्यों है हमारी सगाई तो टोटी है लेकिन हम वह भी जिन्दा है म्यूजिक चलाए प्लीज करश्मा सेंग देखिए जब अरे भाकाल दिखाए ना जब आपको दिखाना होता है भाकाल तब आप दिखाती नहीं है किजिए कुछ जश्न की तैयारी किजिए शुरू किजिए सरा महौल बनाएए सगाई की रस में शुरू करें अंगूठ या नंदिनी को दे दीजे प्लीज कर दो किजिए लगाए बनाएए जब आपको दुरू करें भाकाल दो लो आपको देखिए ऑन्दिनी को देखिए प्लीजे शुरू करें वालाएए कर दो कर दो कर दो हम सब को छोड़कर चले गए आपको, इस जगाई को, इस शहर को, हम सब को छोड़कर हमेशा के लिए वो चले गए कर दो मैं हूँ जोकर, मांटी तरेंट जोकर. वाँ, तो सिरियूश? हम मांटी तरेंट जोकर, हमको डान्स भीयाता, जैक्सन! आओ! हमको फाइट भीयाता, जैक्सन! बसकरो! क्या कर रहे हो ये? मज़ा रहा है ये सब करके एकबाल? यहाँ पता निले मैडम सर्चिकाश्या अचोफ और तुम ये तमाशा कर रहे हो? कुछ दुख-दर्द है की नहीं इस थाने का? क्या रहे? सारा मूरमम घता है की नहीं तुम्हों? हाँ, करता है ना कि हम लोग परिवार हैं, हम सारा थानावाल लोग तुमारा करता धरता हैं, तो करता धरता कि दूख का सरोकार है कि नहीं तुम मेडम सर पर विवत्ती का पहा टूता पड़ा है, तुम यहाँ जोकरा ही कर रहा है अथाँ, अदानियत गोर के पीगे बाबू, अब एक बाल ये उमीद ना थी वहुत्या थी हमसे, तो क्या उमीद थी, क्या उमीद ही हमसे, क्या लोग तुम लोग तर रह से मातम मनाएं, मूह अधके घुमें, अर मैडम सर तो दुखी हैं ही, क्या चाहते ह। हमें दुखी दे मैं बोल दी हैं, मैं सो सॉरी मम भी सॉरी है ठीक है छोड़ो है सब कुछ सोचो क्या कर हम इसके लिए वही करें जो इकबाल तुम कर रहे हो जैन मादम जैन कुछ भी करके मैडम सा का ध्यान इस घटना से भटकाना ही होगा इसलिए आज हम उनकी पसंद की खीर बना के लेके आये हैं कहते है खाना और गाना, इस दोनों चीज़े इंसान को बड़े बड़े दुख बुलाने में बदत करता है देखना हमारे हाथ की बने हुई खीर काकर कैसे मैडम सेर अपना सारा घम भूल जाएगे ऐसे ही बस सामानने महाल रखना है हमको इस बात का थ्यान रखना है कि ऐसा कोई बात नहीं करना उनके आगे जिससे उनका सगाई का खटना याद आदा है हाँ? जी माडम मैडम सेर आगे शादी व्यार, शेहनाई, सगाई इसका कोई बात नहीं करेगा किसने परमिशन दिया यहां से आने का किसी और थाने से परमिशन ली होगी कई बार लोग शादी से पहले आते नत्मस तक करने के लिए इस पर बस टाइमिंग गलत है मैडम सर, मैडम सर सुनिये तो, बूजिये तो सही आज हम आपके लिए क्या लेकर आए है अपने हाथों से बना कर लेकर आए है काजू की खीर आपकी पसंदी ना जीते, जा जल्दी से प्लेट लेकर आए एक मिनट पुषपाजी मैडम सर, प्लेट में कैसे खीर खाएंगी थितने लगेगा मतलब प्लेट में कटोरी और चमज भी जीते है इसके जीते खाएंगी वह जा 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 जल्दी लेकर आजा मैडम सर, आप मैठी है नहीं हम ठीके पुषपाजी मैडम सर, वो समाजिक सेवा केंदर से कुछ लोग आए थे आपकी कानून व्यवस्ता और सामाजिक कारियों में जो आपका योगतान रहा है उसके लिए आपको सम्मानित करना चाहते है मतलब हमारे थाना के लिए कितना बड़ा बात है ये बहुत खुशी का बात है कि हमारा थाना प्रमुक को आपको जाना चाहिए क्यों पुश्पा जी हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल अरे इसलिए तो हम खीर बना के लेकर आया ना सब का मुह मिठा करने के लिए चीते जाना जल्दी प्लेट कटोनी लेकर आओ आप सब का हो गया उतो काम की बात करें संतो शर्मा हमने आपसे उस तिलक नगर के जो सास बहु का जो जगड़ा है उस केस की रिपोर्ट बनाने को कहता क्या हुआ रेडी है मादम सर्थ ठीक है लेकर आईए करिश्मा सिंग जी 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 मादम सर्थ वो जो जूल्री फ्रॉड वाला जो केस है उसके जितने भी विक्टम्स है उसकी लिस्स बनाने को बना दी है चीक है लेकर आईए मादम सर्थ यह लीजे इसमें सारी डीटेल्स है और मैं अभी आपको बताती है नहीं नहीं अंदर चल के बताओ मादम सर्थ संतु मुझे तु यह समझा है कि मादम सर्थ सदमे के वज़े से उनकी आताश चली गए तो उनको कुछ याद ही नहीं है कि उनकी साथ क्या हुआ था माम अब कुछ करने की ज़रूत नहीं है काश संतु जी हम अभी न ओफ यह मासुमित ऐसा बोल पाते लेकिन अभी हम ओफ यह मासुमित ऐसा नहीं बोल पा रहे इसका दो वज़े है पहला ही कि मैडम सर्थ थोड़ी सी सैड है और दूसरा ही कि हमारे ठीक राइट में करिस्मा मैडम खड़ी है जैसे हम ओफ यह मासुमित बोलेंगे न इनका इसा उल्टा हाथ पड़ेगा आमारे लिए दुनिया उल्टा हो जाएगा इसलिए हम ओफ यह मासुमित नहीं बोल रहे है मौतो पादम नाना करके भी चार बार ओफ यह मासुमित तुम बोल चुके हो का बात कर रही है? हम चार बार बोल दिये अफ यह मारा पासना मासुमित मैया तुमारे मासुमित की सम्तु जी सम्तु जी देख रही है मार रही है मैडम सर जो बरताफ कर रही है वो नहीं चाहती कि हम उनके तकलीफ के बारे में बात करें उनसे जितना बात करेंगे उन्हें उतना याद आएगा आप अपने जोडो के दर्द का दवा लेती हैं अब यहाँ जोडो के दर्द की बात कहा आगे बीच में? नहीं वो आपके भगतपुरा वाली सहेली है ना क्या नाम उसका? कौन? वो जो ऐसी है ना जो शोडा की वाटर करके खुल देती दाथ से बनवन वी, क्या आइसी है? आथट. क्या नाम उसका? सरल्ला? सरल्ला. हाँ his जोडो का दर्द है Яँ आपतनी है यहाँ लेती है ईसका दर्द ठीक हुआ? नहीं न, कहां ठीक हुआ वा बीचा? कहे नहीं हुआ अब कहे काहे काहे आप बताईये क्या तो कोई थपड मार मार के गोसे मार मार के बापरेपा, सल्तु जी आप ऐसे अपना गाउ सीती है हम भी ऐसी सीते हैं, सीगे? नए, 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 तो मैडम सर जो है वो अपना तकलीफ अपने तरीके से ने पट रही है और हमें लगता है हमें उनका साथ देना चाहिए समझ कहना सुझा तो बस शादी, शेहनाई, सगाई ये ये सब नाम उनके आगे बिल्कुल नहीं लेने हैं उनको उनका तकलीफ बिल्कुल याद नहीं तलाना है स्क्यूसमी हाँ कीस आया कीस आया जी कहिए कल हमारी सगाई थी हमारी सगाई में हमारा मंगेतर ही नहीं पॉचा इससे प्यार किया था उसी ने हमें दोका दे दिया हमें हसीना मेडम से मिला है मेडम कहा है हमें कंप्लेंन लिखवानी है मैडम सर अपनी केबिन में है ठीक है मेडम जी हसीना मेडम मेडम, मेडम हमें रिपोर्ट लिखवानी है हाँ, वो तो ठीड आप कहा थी संतोशर्मा, हम यहां लेकर लेकर वो मैडम से इनीवेज, इस बार में बात में बात करेंगे जी, आप प्लीज बैठिये, बताईये क्या हुआ है आपके साथ मेडम, खल मेरी सगाई की हम मेरा मंगेतर सगाई पर पहुच जाही दे